हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा mongodb course से रिलेटेड 16 tutorial है और mongodb के इस कोर्स में आप सीखने वाले हैं aggregation pipeline operators. यहाँ पर मान लेते हैं हमारे पास कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं। अब ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं ये सेव हैं एक कलेक्शन के अंदर। अब जैसे कि हम अपनी पिछली वीडियोस में देखते आ रहे हैं कि हम इन कलेक्शन पे अपना फाइंड मेथड की हेल्प से कुछ सर्च कर सकते हैं। अब यहीं पर सर्च करने के लिए हमारे पास एक एग्रीगेशन मेथड भी होता है। उस मेथड में बेसिकली होता क्या है, हम जिस भी कलेक्शन पे सर्च करना चाहते हैं उस सर्च के साथ हम उस पर मल्टीपल कुछ ऑप्शंस भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। वो ऑप्शंस क्या होती हैं उसके बारे में भी अभी हम बाद में बात करेंगे। तो ये जितनी भी ऑप्शन होती हैं ये सारी हम स्टेप्स में बांट देते हैं। यहाँ पर हर स्टेप को बोला जाता है एक स्टेज। मान लेते हैं कि जो भी ये हमारे सामने आपको एक कलेक्शन दिख रही है जिसके अंदर एक मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स आ रहे हैं, इस पर मैं सर्च करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर जो हमारा पहला स्टेप है, मतलब कि जो पहली स्टेज है, वहां पर हम सर्च करेंगे और सर्च से हमारे पास आ जाएगा एक रिजल्ट। अब ये रिजल्ट को हमने रखना नहीं है, इसको भी रिफाइन करना है, मतलब कि इसमें से भी कुछ पर्टिकुलर हमें स्पेसिफिक एक रिजल्ट चाहिए। तो उसके बाद आ जाती है हमारी एक सेकंड स्टेज, जहां पर हम इसमें और भी रिफाइनिंग करते हैं और इसके बाद हमारे पास एक फाइनल रिजल्ट आता है कुछ इस तरह से। यहाँ पे ये जरूरी नहीं कि दो ही स्टेजेस होंगी, यहाँ पर 10, 20, 50 जितनी मर्जी आप स्टेजेस लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। जब हम इस तरह से सर्चिंग करते हैं, मतलब कि एक मेन डॉक्यूमेंट में फिर एक पहली स्टेज में इसको सर्च किया, फिर उसके बाद कुछ और ऑप्शंस लगाई, इसी को हम कहते हैं पाइपलाइन एग्रीगेशन सर्च। जैसे हमारी एक पाइप की लाइन होती है जिसमें हम एक पाइप की लेंथ से दूसरी पाइप की लेंथ को जोड़ देते हैं, बिल्कुल इसी तरह हम एक सर्च के रिजल्ट से दूसरा सर्च का रिजल्ट यहाँ पर ऐड कर देते हैं, तभी इसको कहते हैं एग्रीगेशन पाइपलाइन ऑपरेशन। अब इस तरह के सर्चिंग के लिए हमारे पास यहाँ पे mongodb के अंदर स्पेशल aggregation operators आते हैं, जो है कुछ इस तरह से, जैसे कि ये match, count, sort, sort by count, project, limit, skip, sample. ये ऑपरेटर सिर्फ इतने ही ऑपरेटर्स नहीं है एग्रीगेशन के अंदर, इसमें और भी बहुत सारे aggregation operators आते हैं जिसको हम आगे आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे। तो इस वीडियो के अंदर हम इन्हीं ऑपरेटर से स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहला है हमारा मैच मेथड। ये मेथड बेसिकली करता क्या है, इसकी अगर आप एग्रीगेशन में यहाँ पर सर्च करना चाहते हैं तो यही हमारा सबसे पहला मेथड होगा जिसमें हम यहाँ पर सर्च के लिए मैच मेथड को यूज करते हैं। इसी के अंदर जाकर हम अपने कंपैरिजन और लॉजिकल ऑपरेटर्स जो हम पिछली वीडियोस में कवर कर चुके हैं उसको यूज करते हैं। उसके बाद अगर आप अपने रिकॉर्ड को काउंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर काउंट नाम का ऑपरेटर आता है। अगर आप अपने रिकॉर्ड को सॉर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर दो अलग अलग ऑपरेटर्स हैं, सॉर्ट, sortByCount. अगर आप अपने प्रोजेक्ट की प्रोजेक्शन करना चाहते हैं, मतलब कि पर्टिकुलर रिकॉर्ड्स की फील्ड्स देखना चाहते हैं, तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे प्रोजेक्ट नाम का ऑपरेटर आता है। अगर हम लिमिटेड रिकॉर्ड देखना चाहते हैं तो यहाँ पर लिमिट करके एक ऑपरेटर आता है।
अगर हम उस लिमिट को स्किप करके दूसरे रिकॉर्ड देखना चाहते हैं तो यहाँ पर स्किप नाम का ऑपरेटर आता है। ये लिमिट और स्किप जो है हम अपनी पिछली वीडियो में भी कवर कर चुके हैं। और लास्ट में यहाँ पर सैंपल, जिसकी हेल्प से हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, रैंडम रिकॉर्ड्स निकाल के ला सकते हैं। जब भी हम इस कमांड को रन करते हैं तो ये हमारे को रैंडम रिकॉर्ड्स निकाल के देता है। ये सभी हम अभी प्रैक्टिकल करके देखेंगे। तो ये जितने भी एग्रीगेशन operators हैं इनको यूज कैसे कर सकते हैं, तो देखिए इसके लिए हमारे पास यहाँ पर स्पेशल एक कमांड आती है। जैसे हम पिछली वीडियोस में फाइंड नाम की कमांड कर रहे थे, बिल्कुल इसी तरह सर्च करने के लिए हमारे पास यहाँ पर एग्रीगेट नाम का एक मेथड आता है। उसको लिखने का तरीका है डीबी, डीबी मतलब डाटाबेस, फिर आपकी कलेक्शन का नाम जिसमें भी आप सर्च करना चाहते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे एग्रीगेट। ये बिल्कुल फाइंड मेथड की तरह काम करता है, मगर यहाँ पर हम फाइंड के अलावा भी अपने रिकॉर्ड को जो भी रिजल्ट निकल के आता है उसको और रिफाइन करने के लिए मल्टीपल operators का यूज कर सकते हैं। इसके अंदर आकर आपको करना क्या होता है, सबसे पहले आप यहाँ पर एक एरे लेंगे, मतलब कि स्क्वेयर ब्रेसेस, क्योंकि हम यहाँ पर मल्टीपल operators को यूज करेंगे। तो देखिए जैसे मैं अपने रिकॉर्ड में कुछ सर्च करना चाहता हूँ तो यहाँ पे आता है मैच मेथड। हम इस तरह से करली ब्रेसेस के अंदर लिखेंगे $match, फिर उसके अंदर आकर करली ब्रेसेस लेके अपनी सर्च की क्वेरी पास कर देंगे। जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास एक स्टूडेंट नाम का कलेक्शन है जिसके अंदर एज नाम की फील्ड है, जिसमें हम सर्च कर रहे हैं कि उन स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड लेकर आए जिनकी एज 20 से ज्यादा है। यहाँ पर मैंने कंपैरिजन ऑपरेटर का यूज किया। इसी के अंदर आप मैच मेथड के अंदर ही लॉजिकल operators वगैरह का भी यूज कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता कंपैरिजन और लॉजिकल operators के, तो उसके लिंक भी आपको ऊपर मिल जाएंगे और इनसे रिलेटेड जो वीडियोस हैं वो भी आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। अब जो भी हमारे पास सर्च करके रिजल्ट आएगा उसके बाद मैं उसमें सॉर्टिंग करना चाहता हूँ, मतलब कि जो भी स्टूडेंट के रिकॉर्ड्स आए हैं उनको एज से सॉर्ट करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैं बुलियन वैल्यू पास कर सकता हूँ वन या माइनस वन। वन का मतलब है असेंडिंग ऑर्डर और माइनस वन का मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर। उसके बाद जो हमारे पास रिजल्ट निकल के आएगा उस पर मैं प्रोजेक्शन यूज करना चाहता हूँ, मतलब कि पर्टिकुलर फील्ड्स को देखना चाहता हूँ। जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास दो फील्ड्स हैं, नेम और क्लास, तो उनके आगे लिख दिया वन जिनको मैं देखना चाहता हूँ, और जिसको नहीं देखना चाहता उसके आगे लगा दूंगा जीरो। जैसे कि हम पिछली वीडियोस में देख चुके हैं, तो वहां पर हम यूज करते थे प्रोजेक्शन वर्ड, मगर यहाँ पे वर्ड रहेगा प्रोजेक्ट। ये एक ऑपरेटर है जो एग्रीगेशन मेथड का ही ऑपरेटर है। बिल्कुल इन्हीं तीन operators की तरह हमारे पास और भी बहुत सारे operators आते हैं जिनको हम अपने एग्रीगेट मेथड के अंदर यूज करते हैं। तो ये टोटल सर्चिंग वर्क कैसे करती है, देखिए सबसे पहले जब हमारे पास एग्रीगेट मेथड चलेगा तो इस एरे के अंदर जो हमारे ये पहला मेथड है यही हमारी पहली स्टेज है जिसके अंदर हम सर्च कर रहे हैं। उसके बाद सेकंड स्टेज होगी जिसमें हम डाटा को सॉर्ट कर रहे हैं। उसके बाद जो थर्ड स्टेज है उसके अंदर हम डाटा की प्रोजेक्शन कर रहे हैं। तो इसी तरह जो एग्रीगेट मेथड होता है वो अलग अलग स्टेज में काम करता है, जिसके अंदर अलग अलग स्टेजेस पे अलग अलग काम दिए जाते हैं। तो एग्रीगेट मेथड उस सारे डाटा को निकाल कर उसको रिफाइन करके यूजर को सेंड करता है, मतलब कि हमारे को शो करता है। तो आइए अब शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और देखते हैं कि इन सारे एग्रीगेट मेथड को हम कैसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपना विंडोज का सॉफ्टवेयर ओपन कर लिया जिसका नाम है कमांड प्रॉम्प्ट। अब यहाँ पर जाकर सबसे पहले मैं अपनी कमांड लिखूंगा जिसका नाम है mongosh।
जिसकी हेल्प से होगा क्या, हमारे mongodb का सर्वर रन हो जाएगा। ये सर्वर रन हो चुका है। अब मैं स्क्रीन को क्लियर कर लेता हूँ प्रेस करके कंट्रोल एल। अब यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको डाटाबेस शो करता हूँ, तो उसकी कमांड है शो डीबीएस। ये देखिए, अब देखिए इससे पिछली जितनी भी हमने वीडियोस कवर किए वहां पर हम एक डाटाबेस यूज करते आ रहे हैं जिसका नाम है स्कूल। इसी को हम इस वीडियो में यूज करने वाले हैं, तो उसके लिए कमांड है यूज स्कूल। अब इसके अंदर जितने भी हमने कलेक्शंस बना रखी हैं इनको भी मैं एक बार आपको शो कर देता हूँ। कमांड का नाम है शो कलेक्शंस। ये देखिए, अब इस वीडियो के अंदर हम जो कलेक्शन यूज करने वाले हैं उसका नाम है स्टूडेंट्स। अब इसके अंदर जितना भी डाटाबेस है मैं एक बार अभी आपको शो करता हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ db dot students dot find, और ये देखिए यहाँ पर टोटल एट रिकॉर्ड्स हैं, अलग अलग स्टूडेंट के नेम आ रहे हैं, एज है और उनकी क्लास है। अब इसी पे हम अपने एग्रीगेशन मेथड की हेल्प से पर्टिकुलर डाटा को सर्च करना सीखेंगे और उसी के मल्टीपल ऑपरेटर्स को भी इंप्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर मैच मेथड को यूज करने वाला हूँ। मैं उन स्टूडेंट्स को निकालने वाला हूँ जिनकी क्लास है बीसीए। यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्टीपल ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनकी क्लास है बीसीए। तो इसके लिए मुझे लिखना क्या है, तो यहाँ पर मैंने इसी के लिए यहाँ पर नोटपैड ओपन कर लिया ताकि आपको मुझे समझाना आसान हो जाए। यहाँ पर मैं लिखता हूँ डीबी डॉट, फिर आता है हमारी कलेक्शन का नाम, तो हमारी कलेक्शन का नाम है स्टूडेंट्स, और उसके बाद हम यहाँ पर फाइंड करने के लिए जो मेथड यूज करेंगे उसका नाम है एग्रीगेट। जो ये मेथड होता है एग्रीगेट, ये बेसिकली फाइंड मेथड की तरह ही काम करता है, मगर इसके अंदर जो भी हम काम करते हैं वो अलग अलग स्टेजेस पे करते हैं, जिसको हम स्टेप भी बोल सकते हैं। तो इसके अंदर सबसे पहले हमने ले लेना है एरे। ये देखिए, अब इसके अंदर जो सबसे पहली स्टेज है उसके अंदर हम सर्च करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम यहाँ पे मैच मेथड का यूज करेंगे। तो उसके लिए मैं सबसे पहले लगाऊंगा यहाँ पे करली ब्रेसेस और उसके अंदर मैं मैच मेथड को लिख लेता हूँ। ये देखिए, मैच मेथड के अंदर भी आपको करली ब्रेसेस लेनी है और इसके अंदर अपनी फील्ड का नाम बताना है जिसको आप सर्च करना चाहते हैं। तो मैं क्लास में सर्च करना चाहता हूँ, ये एक फील्ड का नेम है, और क्या मुझे सर्च करना है वो एक स्ट्रिंग वैल्यू है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे कोट्स ले लेता हूँ और यहाँ पे मैंने लिख दिया बीसीए। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं स्टूडेंट्स के अंदर जो हमारी कलेक्शन है इसके अंदर एग्रीगेट मेथड की हेल्प से सर्च कर रहा हूँ। और सबसे पहले मैंने एग्रीगेट ऑपरेटर यूज किया जिसका नाम है मैच और फील्ड का नाम है क्लास, जिसके अंदर मुझे सर्च करना है बीसीए को। तो यहाँ पर मैंने इसे कॉपी किया, मैं यहाँ पर आया, राइट क्लिक किया पेस्ट करने के लिए और यहाँ पर एंटर। और ये देखिए तीन रिजल्ट निकल के आए हैं यहाँ पर, जिनकी जो क्लास है वो है बीसीए। बिल्कुल इसी तरह से मैं दूसरी फील्ड के अंदर भी सर्च करके दिखाता हूँ जो एक न्यूमेरिक फील्ड के साथ है, उस फील्ड का नाम है एज और यहाँ पर मैंने लिख लिया ट्वेंटी। अब मैं उन स्टूडेंट्स को देखना चाहता हूँ जिनकी एज है ट्वेंटी, तो इसको मैंने कॉपी किया, यहाँ पर आया, राइट क्लिक किया, पेस्ट, और ये देखिए अब सिर्फ दो ही स्टूडेंट्स निकल के आए हैं जिनकी एज है ट्वेंटी।
इसको मैं क्लियर करता हूं। अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूं कि इसी के अंदर हम अपने कंपैरिजन operators का भी यूज कर सकते हैं मैच मेथड के अंदर। तो देखिए जैसे मैं एज फील्ड के अंदर ही एक कंपैरिजन ऑपरेटर का यूज करके दिखाता हूं जिसका नाम है ग्रेटर देन। तो उसके लिए मैं यहां पर दोबारा से करली ब्रेसेस लूंगा और सबसे पहले अपना ऑपरेटर ले लेता हूं जिसका नाम है जीटी, जिसका फुल मीनिंग होता है ग्रेटर देन। ये देखिए अब मैं उन स्टूडेंट्स को देखना चाहता हूं जिनकी एज ग्रेटर देन 20 है, मतलब कि 20 से ज्यादा है। अब मैंने इसको कॉपी किया, यहां पर आया राइट क्लिक, एंटर, और ये देखिए अब ये उन स्टूडेंट्स की लिस्ट आई है जिनकी एज 20 से ज्यादा है। बिल्कुल इसी के अंदर जैसे मैंने ये कंपैरिजन ऑपरेटर यूज किया है, यहीं पर मैं अपना लॉजिकल ऑपरेटर भी यूज कर सकता हूं, एंड और नॉट वगैरह। मैं आपको एंड यूज करके दिखाता हूं। तो उसके लिए मैं ये जो हमारी ये पूरी कमांड है इसको भी कट कर लेता हूं और यहां पर सबसे पहले मुझे क्या करना है, मैच मेथड के अंदर अपना ऑपरेटर यूज करना है जिसका नाम है एंड, और इसके अंदर आकर मैं यहां पर स्क्वेयर ब्रेसेस ले लूंगा क्योंकि मेरे को यहां पर मल्टीपल सर्चेस करनी है। तो यहां पर मैं एंटर लगाता हूं और इसके अंदर सबसे पहली जो हमारी सर्च है वो है एज से रिलेटेड, मतलब कि उन स्टूडेंट्स को दिखाए जिनकी एज 20 से ज्यादा है। बिल्कुल इसी के साथ मैं अपनी सेकंड सर्च भी करना चाहता हूं। यहां पर मुझे एक चीज और भी करनी है, जो ये हमारी एज वाली सर्च है इसको भी करली ब्रेसेस के अंदर लेना है। बिल्कुल इसी तरह सेकंड लाइन में भी मैं ऐसे ही कर लेता हूं और यहां पर अपनी फील्ड ले लेता हूं जैसे क्लास। ये देखिए अब यहां पर मैं क्या करना चाहता हूं, मैं कलेक्शन जो हमारी स्टूडेंट्स है उसके अंदर उन रिकॉर्ड्स को देखना चाहता हूं, मतलब कि उन स्टूडेंट्स को जिनकी एज भी 20 से ज्यादा हो और उनकी क्लास भी बीसी हो, जहां पर ये दोनों रिजल्ट मैच करेंगे वो ही रिकॉर्ड्स दिखाएगा। तो यहां से देखिए मैंने इसे कॉपी किया, मैं यहां पर आता हूं, इसे राइट क्लिक करके पेस्ट करता हूं और यहां पर एंटर, और ये देखिए यहां पर सिर्फ दो ही स्टूडेंट्स ऐसे आए हैं जिनकी क्लास भी बीसी है और उनकी एज भी 20 से ज्यादा है। अब इसके बाद मैं आपको सेकंड ऑपरेटर यूज करके दिखाता हूं जिसका नाम है काउंट। उसके लिए हम क्या करते हैं, जैसे मैंने ये ग्रेटर देन पहले एज में चेक कर रहा था, इसी को मैं यहां से कट कर लेता हूं और जो भी मैंने ये एंड ऑपरेटर के अंदर लिखा है इसको मैं अभी हटा रहा हूं। अब इसके अंदर मैं उन रिकॉर्ड्स को देखना चाहता हूं, मतलब कि उन स्टूडेंट्स को जिनकी एज जो है वो है 20, और जैसे ही वो रिकॉर्ड निकल के आए, मतलब कि जो भी हमने ये सर्च किया है उसके बाद मैं उसको सॉर्ट भी करना चाहता हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पर अपना सेकेंड स्टेप लूंगा, मतलब कि सेकेंड स्टेज, जिसके अंदर मैं उसको काउंट करूंगा। तो उसके लिए मैं यहां पर लिख लेता हूं काउंट, और इसके बाद मुझे देना होता है अपनी फील्ड का नाम। देखिए जिस जितने भी रिकॉर्ड्स निकल के आएंगे वहां पर जो, जैसे मैं एक फील्ड ले लेता हूं जैसे नेम, आप कोई भी फील्ड ले सकते हैं, जैसे मैंने यहां पर फील्ड ले लिया नेम्स। अब ये क्या करेगा, ये पहले यहां पर सर्च करेगा और उन स्टूडेंट्स की लिस्ट निकालेगा जिनकी एज है 20 से ज्यादा, फिर उनके जितने भी नेम्स हैं उन सबको काउंट करेगा और हमारे को काउंट किया हुआ रिजल्ट दिखा देगा। तो मैंने इसे यहाँ से कॉपी किया, यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ, राइट क्लिक, यहाँ पर एक एरर आई है, यहाँ पर एरर एक्चुअली में यहाँ पर दिखा भी रहा है कि यहाँ पर कुछ मिस है। इससे पहले हम चेक करते हैं यहाँ पर पर्टिकुलर करली ब्रेसेस एक बंद नहीं हुई है। यहाँ देखिए ये वाली करली ब्रेसेस बंद है, ये वाली भी बंद है, ये फर्स्ट वाली करली ब्रेसेस मैंने लास्ट में बंद नहीं की है।
तो उसके लिए मैं यहाँ पर दोबारा से करली ब्रेसेस लगाता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ, क्लियर करता हूँ स्क्रीन को। अब यहाँ पर राइट क्लिक और एंटर। ये देखिए इसने हमारे को काउंट करके दिखा दी कि ऐसे स्टूडेंट जिनकी एज ट्वेंटी से ज़्यादा है उनकी काउंट है पाँच, मतलब कि पांच स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनकी एज ट्वेंटी से ज़्यादा है। बिल्कुल इसी तरह मैं लेस देन भी चेक कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एल टी कॉपी, यहाँ पर मैं आया राइट क्लिक एंटर, और ये देखिए अब ऐसे स्टूडेंट्स फाइंड किए जिनकी एज ट्वेंटी से कम है, उनको काउंट करके बताया कि कितने स्टूडेंट्स हैं, तो वो निकल के आया वन। सिर्फ एक ही ऐसा स्टूडेंट है जिसकी एज है ट्वेंटी से कम। अब इसके बाद मैं आपको थर्ड ऑपरेटर यूज करके दिखाता हूं जिसका नाम है सॉर्ट। यहां पर मैं दोबारा से चेंज कर देता हूं जीटी, मतलब कि ऐसे स्टूडेंट्स दिखाए जिनकी एज ट्वेंटी से ज्यादा है। उसके बाद सेकंड स्टेज में मैं यहाँ पर काउंट नहीं करना चाहता, यहाँ पर करना चाहता हूँ सॉर्ट, मतलब कि जो भी रिजल्ट आ रहा है वो सॉर्टिंग ऑर्डर में आए। और सॉर्टिंग कैसे करनी है, एज से। तो उसके लिए मैंने दोबारा से करली ब्रेसेस ले ली और यहाँ पर अपनी फील्ड ले ली एज। अब एज के अंदर मेरे को बेसिकली दो तरीके की वैल्यू डाल सकता हूँ, एक तो है वन, एक है माइनस वन। वन का मतलब होता है असेंडिंग ऑर्डर और माइनस वन का मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर। तो मैंने इसे कॉपी किया, मैं यहाँ पर आया, क्लियर करता हूँ स्क्रीन को, राइट क्लिक और यहाँ पे एंटर, और ये देखिए अब ये वो सारे स्टूडेंट आ गए जिनकी एज तो है ट्वेंटी से ज़्यादा और ये एज भी सॉर्टिंग ऑर्डर में आया। देखिए ट्वेंटी वन वाला सबसे पहले, फिर twenty two, twenty three, twenty four last में। इसी का रिजल्ट मैं आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में भी करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर लिखा मैंने माइनस वन, कॉपी किया, राइट क्लिक, एंटर, और ये देखिए अब यहाँ पर उन स्टूडेंट्स के रिकॉर्ड आ चुके हैं सारे ट्वेंटी से ज़्यादा एज वाले। अब ये ट्वेंटी फोर सबसे पहले आया, फिर ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी टू और ये ट्वेंटी वन, मतलब कि डिसेंडिंग ऑर्डर। यहाँ पर मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जो हम ये सॉर्टिंग कर रहे हैं अभी एक ही फील्ड से कर रहे हैं, हम एक साथ दो फील्ड्स में भी यहाँ पर सर्चिंग कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पर 24 एज के दो स्टूडेंट्स हैं, मगर अगर आप यहाँ पे देखें इनका पहला जो करेक्टर है नेम का, ए पहले आना चाहिए और एस बाद में। तो अगर आप इससे भी सॉर्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले मैंने एज से सॉर्ट किया, उसके बाद मैं यहाँ पर नेम से भी सॉर्ट कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ नेम इक्वल टू वन। अब ये देखिए मैं इसको कॉपी करता हूँ तो ये क्या करेगा, सबसे पहले एज से सॉर्ट करेगा और फिर एज में भी जिनकी एज सेम होगी उनमें भी नेम से सॉर्ट करेगा। तो यहाँ पर मैंने क्लियर किया, राइट क्लिक, एंटर, और ये देखिए अब यहाँ पर देखिए 21, 22, 23 तो आगे, लास्ट में जो 24 है उसमें भी ए वाला जो करेक्टर है आमिर खान, उसका नेम पहले आया और सलमान का नेम बाद में, जबकि उनका आईडी आप देख रहे हैं फाइव पहले आ रहा और टू बाद में। पहले सलमान पहले आ रहा था और आमिर बाद में, अब ये उल्टे हो चुके हैं। अब इसके बाद हम अपना फोर्थ ऑपरेटर देखते हैं जिसका नाम है प्रोजेक्ट, मतलब कि प्रोजेक्शन। ये हम अपनी पिछली वीडियोस में भी देख चुके हैं। जैसे ही हमारे पास ये रिजल्ट निकल के आ रहा है, इसमें भी हम सारी फील्ड्स नहीं देखना चाहते, जैसे हम सिर्फ नेम और एज ही देखना चाहते हैं या नेम और क्लास ही देखना चाहते हैं, तो उसके लिए हम प्रोजेक्ट ऑपरेटर का यूज करते हैं। ये कैसे करना है, उसके लिए देखिए, जैसे हम पहले ही दो स्टेजेस बना चुके हैं, पहले में मैंने मैच किया, दूसरे में मैंने सॉर्ट किया। अब इसके बाद मैं लास्ट स्टेज भी बना लेता हूं एक, जिसका नाम मैं रखने वाला हूं प्रोजेक्ट। अब प्रोजेक्शन के अंदर आकर मुझे सबसे पहले करना क्या होता है, यहां पर अपनी जिस फील्ड को मेरे को दिखाना है उसका नेम के आगे लिख देना वन। ये देखिए, मैं नेम को दिखाना चाहता हूं और एक क्लास नाम की फील्ड को। इसके बाद जिस फील्ड को मेरे को नहीं दिखाना उसको जीरो कर सकता हूं। देखिए, अगर आप किसी फील्ड का नाम यहाँ पे नहीं लेंगे तो वो दिखती भी नहीं है, मगर एक फील्ड होती है जिसका नाम होता है अंडरस्कोर आईडी, उसको आपको पर्टिकुलर स्पेसिफिक जाके यहाँ पे बताना ही पड़ता है कि आपको हम नहीं देखना चाहते। तो उसके लिए मैं यहाँ पर उस फील्ड का नाम लेता हूँ आईडी कॉलन जीरो। ये देखिए, तो मैं सिर्फ दो ही फील्ड देखना चाहता हूँ और आईडी और दूसरी फील्ड जो हमारे पास आ रही थी एज, उसको नहीं देखना चाहता। तो यहाँ पर मैंने इसे कॉपी किया, मैं यहाँ पर आया, क्लियर करता हूँ स्क्रीन को, राइट क्लिक, एंटर, और ये देखिए अब ये हमारे पास वो सारे स्टूडेंट्स आ रहे हैं जिनकी एज जो है ट्वेंटी से ज़्यादा है और यहाँ पर हमने सॉर्टिंग भी कर रखी है। उसके बाद हमने प्रोजेक्शन में लगाया था नेम और क्लास, तो देखिए सिर्फ नेम और क्लास ही आ रहा है, अंडरस्कोर आईडी और एज नाम की फील्ड नहीं दिख रही है। यहाँ पर मैं एक चीज़ और भी बताना चाहता हूँ। देखिए जो ये प्रोजेक्शन होता है, यहाँ पर हम अपनी कस्टम भी कोई फील्ड बना के डाल सकते हैं। देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखिए जैसे हमने ऑलरेडी यहाँ पर तीन फील्ड्स के बारे में बताया कि किसको देखना है और किसको नहीं देखना। मैं यहाँ पर एक अपनी कस्टम फील्ड बना लेता हूँ। यहाँ पर मैं एंटर लगा देता हूँ आपको समझाने के लिए, और उस फील्ड का नाम मैं ले लेता हूँ जैसे इज वैलिड एज. आप फील्ड का नेम कुछ भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर बेसिकली करना क्या चाहता हूँ, मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि जैसे ये रिकॉर्ड शो हो रही हूँ तो इनके साथ जो ये लास्ट फील्ड है इज वैलिड एज, इसमें लिखा आ जाए कि ये स्टूडेंट वैलिड है कि नहीं। या यहाँ पर आप ये भी लगा सकते हैं कि यूजर जो है मैच्योर है कि नहीं, कुछ भी ऐसी आप फील्ड बना के डाल सकते हैं। तो इसके अंदर मैं आपको कुछ करके दिखाता हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने ले ली यहाँ पर करली ब्रेसेस। अब मैं यहाँ पर अपना कंपैरिजन ऑपरेटर यूज कर लेता हूँ जीटी, जो बेसिकली क्या करेगा, ये यहाँ पर चेक करेगा कि किस यूजर की एज जो है वो ट्वेंटी से ज्यादा है। तो यहाँ पर मैंने एरे की फॉर्म में सबसे पहली जो वैल्यू देनी है वो है अपनी फील्ड का नाम। तो देखिए हमारी फील्ड का नाम है एज, और इसको चेक किससे करना है, ट्वेंटी से। अब देखिए यही चीज मैंने ऊपर भी की है, तो यहाँ पर हमेशा लिखा आएगा ट्रू, मगर मैं इसको हटा देता हूँ अभी मैच को। मैं यहाँ पर अब क्या कर रहा हूँ, मैं सारे स्टूडेंट्स के रिकॉर्ड चेक कर रहा हूँ और ये सारे स्टूडेंट्स के रिकॉर्ड निकाल के लाएगा एग्रीगेट मेथड, उनको सॉर्टिंग भी कर देगा एज से और नेम से। उसके बाद मैं जब प्रोजेक्शन कर रहा हूँ तो यहाँ पर ये एक एक्स्ट्रा फील्ड आ जाएगी। अब जहां पर भी जिस यूजर की एज होगी वो ट्वेंटी से अगर ज्यादा होगी तो वहां लिखा आ जाएगा ट्रू, और जिसकी एज हो जाएगी ट्वेंटी से कम उसके केस में लिखा आएगा फॉल्स। तो यहाँ पर मैं इसको चेक करता हूँ, मैंने इसे कॉपी किया, यहाँ पर क्लियर किया स्क्रीन को और ये देखिए एंटर किया और ये देखिए, अब ये देखिए यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स के रिकॉर्ड निकल के आए हैं। अब यहाँ पर एक फील्ड अपने आप आ चुकी है इज वैलिड एज। अब यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स के आगे लिखा रहा है फॉल्स, इसका मतलब है जिनकी एज 20 से अगर कम है तो उनके केस में लिखा आएगा फॉल्स, और जिनकी एज 20 से ज्यादा है, क्योंकि हमने जीटी लगाया था ग्रेटर देन, तो उनके केस में लिखा है यहाँ पर ट्रू। देखिए जिसकी एज 20 भी होगी उसके केस में भी लिखा आएगा फॉल्स, क्योंकि हमने यहाँ पर जीटीई नहीं लगाया, सिर्फ जीटी यूज किया, तो उस केस में सिर्फ यहाँ पर इन्हीं स्टूडेंट्स के आगे आएगा ट्रू जिनकी एज एक्चुअल में 20 से ज्यादा होगी। तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा कि हम यहाँ पर प्रोजेक्ट के अंदर अपनी कोई कस्टम फील्ड भी बना के डाल सकते हैं और उसमें मल्टीपल कुछ सर्च लगाकर उस फील्ड के बारे में कुछ डिसीजन की आउटपुट दिखा सकते हैं। अब इसके बाद हम अपना फिफ्थ ऑपरेटर देखते हैं जो बिल्कुल सॉर्ट की तरह काम करता है, जिसका नाम होता है SORTBYCOUNT। इसमें बेसिकली हम क्या करते हैं, मैं एक बार आपको दिखाता हूँ एक्चुअल रिकॉर्ड। तो मैंने क्लियर किया स्क्रीन को, यहाँ पर हम स्टूडेंट्स के अंदर सारा रिकॉर्ड फाइंड कर रहे हैं और ये देखिए, अब मैं ऐसा देखना चाहता हूँ कि ये मेरे को बताए कि बीसीए के अंदर कितने स्टूडेंट्स हैं, बीटेक के अंदर कितने हैं, बीएससी के अंदर कितने हैं। तो उसी के लिए हम यूज करते हैं SORTBYCOUNT। तो देखिए उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं इसी पूरे पहले जो हमारी कमांड है ये डीबी की, इसको यहाँ पर कॉपी करके रख लेता हूँ, इसको मैं बाद में यूज करूंगा। इससे पहले मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब इसके अंदर जाकर मैं ये मल्टीपल स्टेजेस के अंदर जो मैंने काम कर रखा है इसको हटा देता हूँ और यहाँ पर लिखता हूँ SORTBYCOUNT। यहाँ पर बी और सी जो है वो आपको कैपिटल लेटर में रखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बताना है कि आप किस फील्ड से यहाँ पर सर्च करना चाहते हो। तो यहाँ पर मैं सॉर्ट करना चाहता हूँ क्लास से, तो उसके लिए मुझे यहाँ पर लेने कोट्स और यहाँ पर डॉलर के साथ अपनी फील्ड का नाम बताना है, वो है क्लास। तो ये हो गया हमारा SORTBYCOUNT का कमांड। तो ये मैंने इसे कॉपी किया, मैं यहाँ पर आया, क्लियर करता हूँ स्क्रीन को, पेस्ट किया। अब ये क्या करेगा, ये पहले सॉर्टिंग करेगा क्लास नेम से और उसके बाद उनको काउंट करके दिखाएगा। तो यहाँ पर मैंने एंटर किया और ये देखिए यहाँ पर हमारे पास आया आईडी बीटेक। अब ये आईडी क्यों लिखा है, क्योंकि हमने इसे इसी फील्ड से सर्च किया है। जो भी हमारी फील्ड होगी उसका जो भी रिजल्ट आएगा, मतलब कि उसका नेम, वो आईडी नाम की फील्ड के अंदर आता है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर एक काउंट नाम की फील्ड अपने आप बन चुकी है जिसके अंदर काउंट आ रहे हैं। जैसे बीटेक के अंदर 3 स्टूडेंट्स हैं, बीसी के अंदर 3, बीएससी के अंदर भी 2 स्टूडेंट्स। अब इसके बाद हम अपना सिक्स ऑपरेटर देखते हैं जिसका नाम है लिमिट। तो उसके लिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और जो ये हमारी ओल्ड कमांड है इसी के अंदर यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर मैच करूंगा, तो उसको मैं लिख लेता हूँ। ये देखिए मैं यहाँ पर मैच कर रहा हूँ कि मुझे उन स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड दिखाए जिनकी जो एज है वो है ग्रेटर देन 20, 20 से ज्यादा है। उसके बाद मैंने यहाँ पर सॉर्टिंग कर ली है नेम और एज से। उसके बाद मैंने यहाँ पर प्रोजेक्शन भी लगा दी है। ये लास्ट में जो मैंने कस्टम फील्ड लगाई है इसको मैं हटा देता हूँ। इसके बाद जो भी मेरे पास रिजल्ट निकल के आएगा, मैं चाहता हूँ कि ये मेरे को एट ए टाइम सिर्फ 2 ही रिकॉर्ड्स दिखाए। मैं आपको पहले यही कमांड चला के दिखाता हूँ। अभी मैंने इसमें लिमिट का यूज नहीं किया है। यहाँ पे एक करली ब्रेसेस मिसिंग है तो उसको भी मैं लगा देता हूँ यहाँ पे।
और इसको ऊपर कर देता हूँ। ये देखिए, इसको मैंने दोबारा से कॉपी किया, क्लियर किया स्क्रीन को। यहाँ पर देखिए ये दिखा रहा है कि इससे पहली वाली जो फील्ड है, मतलब कि जो पहली स्टेज है, उसके लास्ट में यहाँ पर कोमा नहीं लगा है। और यहाँ पर कोमा भी लगा देता हूँ। यहाँ पर मैंने इसे कॉपी किया, यहाँ पर फिर से एरर आ रही है। यहाँ पर मेरे को लग रहा है फिर से मैंने, अच्छा दोबारा से मैंने यहाँ पर गलती की, यहाँ पर एक्स्ट्रा करली ब्रेसेस लगी हुई हैं। वहाँ शुरू से एक ही एरर थी, यही थी, ये नहीं थी। तो यहाँ पर मैंने दोबारा से इसे कॉपी किया और यहाँ पर राइट क्लिक किया, एंटर, और ये देखिए अभी हमारे पास यहाँ पे सारे रिजल्ट निकल के आए हैं जिनकी एज ट्वेंटी से ज़्यादा है। ये टोटल कितने रिकॉर्ड्स हैं? ये टोटल फाइव रिकॉर्ड्स हैं। अब मैं क्या चाहता हूँ, मैं एक ही बारी में सिर्फ दो ही रिकॉर्ड देखना चाहता हूँ, दो या तीन। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे जो ऑपरेटर आता है उसका नाम है limit. तो सबसे पहले मैं लास्ट में यहाँ लगाऊंगा कोमा और यहाँ पे लिखता हूँ limit. और limit के अंदर मेरे को एक न्यूमेरिक वैल्यू पास करनी होती है, जैसे कि अभी मैंने पास कर दिया टू, कि मैं एक ही टाइम पे सिर्फ दो ही रिकॉर्ड देखना चाहता हूँ। मैंने यहाँ कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट, एंटर किया और ये देखिए सिर्फ दो ही रिकॉर्ड्स आए हैं। अगर मैं यहां पर जाके लिख देता हूं वन, तो सिर्फ एक ही रिकॉर्ड दिखेगा। मैंने इसे कॉपी किया, राइट क्लिक, पेस्ट, ये देखिए सिर्फ एक ही रिकॉर्ड। बिल्कुल इसी तरह मैं दो, तीन, चार जितने भी रखना चाहता हूं उतने रिकॉर्ड देख सकता हूं। तो ये होता है हमारा limit. अब मान लीजिए मैंने एक रिकॉर्ड तो देख लिए या दो रिकॉर्ड देखने थे तो दो रिकॉर्ड देख लिए limit लगा के। अब मुझे उसके बाद उससे नेक्स्ट दो रिकॉर्ड देखने हैं, तो उसके लिए हमारे पास दूसरा ऑपरेटर आता है, तो उसका नाम होता है skip. तो अभी मैं क्या करता हूं, यहां पर पास कर देता हूं टू कि मुझे दो ही रिकॉर्ड देखने हैं, और यहां पर मैं दूसरा ऑपरेटर यूज करूंगा जिसका नाम है skip. अब जो skip ऑपरेटर होता है उसको आपने हमेशा limit से पहले लगाना है। तो मैं इसी को कॉपी कर लेता हूं, यहाँ पे पेस्ट। अब यहां पर इससे पहले, limit से पहले यहां पर यूज करता हूं skip. अब skip के अंदर बेसिकली हमारे को एक न्यूमेरिक वैल्यू पास करनी होती है। जैसे कि मैंने यहाँ पे पास किया टू, तो ये हमारे को टू के बाद जो अगले दो रिकॉर्ड्स हैं वो रिटर्न करेगा, थ्री और फोर। अगर मैं इसमें पास करता हूं जीरो, तो ये हमारे को रिटर्न करेगा रिकॉर्ड नंबर वन और टू। तो यहाँ पर पहले मैंने जीरो से स्टार्ट करके दिखाता हूँ। मैंने इसे कॉपी किया, क्लियर किया स्क्रीन को, राइट क्लिक, एंटर। ये देखिए सबसे पहले दो रिकॉर्ड आ गए, सजय और सुनील दत्त। इसके बाद मैं यहां पर पास कर देता हूं टू। अब ये मेरे को थ्री और फोर नंबर के रिकॉर्ड निकाल के दिखाएगा। तो मैंने इसे कॉपी किया, राइट क्लिक, एंटर। ये देखिए अक्षय और आमिर। इसके बाद के अगर मुझे रिकॉर्ड देखने हैं तो मैं यहां लिख देता हूं फोर। अब फोर के बाद जो है फाइव और सिक्स वो दिखेंगे। मगर हम स्टार्टिंग में देख चुके हैं कि अगर हम एज ट्वेंटी को सर्च कर रहे हैं जिसकी एज ट्वेंटी से ज्यादा है, तो टोटल रिकॉर्ड निकल के आए थे फाइव। तो सिर्फ अब एक ही रिजल्ट आएगा।
मैंने यहाँ पे राइट क्लिक किया, पेस्ट, और ये देखिए एक ही लास्ट रिकॉर्ड निकल के आया जो फिफ्थ नंबर पे था, उसका नाम है सलमान। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो रहा होगा कि $limit और $skip कैसे काम करते हैं। $limit के अंदर हम बता सकते हैं कि हम एट प्रेजेंट कितने रिकॉर्ड्स देखना चाहते हैं। ये हम इसलिए यूज करते हैं ताकि अगर हमारे रिकॉर्ड में, मतलब कि जो हमारी कलेक्शंस हैं स्टूडेंट्स, अगर उसमें हजारों लाखों रिकॉर्ड्स हैं तो उससे हमारे सिस्टम की रैम ना भर जाए, तो वो प्रोसेस पूरा स्लो कर देता है। तो हम एक साथ इतने रिकॉर्ड्स को एट ए टाइम नहीं देखते हैं, हम यहाँ पर टेन या ट्वेंटी रिकॉर्ड्स देखते हैं एक बारी में, उसके लिए हम $limit को यूज करते हैं। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट रिकॉर्ड देखने होते हैं उसके लिए हम लगाते हैं यहाँ पर $skip। बस यहाँ पे एक बात आपको और भी याद रखनी है, जो $skip है वो आपको हमेशा $limit से पहले लगाना है। अब इसके बाद मैं आपको लास्ट ऑपरेटर यूज करके दिखा रहा हूं जिसका नाम है सैंपल। तो इन सबको मैं हटा देता हूं और यहां पर $match की जगह लिख देता हूं सैंपल। अब सैंपल बेसिकली करता क्या है, ये हमारे को रैंडम नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स निकाल के देता है। इसके अंदर हमें एक फील्ड लेनी होती है जिसका नाम होता है यहाँ पर साइज, और साइज के अंदर एक न्यूमेरिक वैल्यू पास करनी होती है। जैसे अभी के लिए मैंने यहाँ पे पास कर दिया टू। अब ये सैंपल जो ऑपरेटर ये करेगा क्या, जब भी मैं इस कमांड को चलाऊंगा तो ये हर बार एक रैंडम रिकॉर्ड्स निकाल के देगा कोई भी दो स्टूडेंट्स का। तो यहां पर मैंने इसे कॉपी किया, क्लियर किया स्क्रीन को, राइट क्लिक, एंटर। तो देखिए अभी दो रिकॉर्ड निकल के आए हैं, अक्षय और सुनील, वन और सेवन। अगर मैं दोबारा से इसी कमांड को चलाऊंगा तो देखिए अब दूसरे कोई रैंडम रिकॉर्ड निकल के आ गए, संजय और सलमान, सिक्स और टू। मैंने एक बार और कमांड चलाई ये वाली, तो इसने दोबारा से दे दिया वन और सेवन। एक बार और चलाई तो इसने दे दी यहाँ पर फोर और सेवन। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो ये सैंपल ऑपरेटर है ये हर बार रैंडम रिकॉर्ड्स निकाल के दे रहा है, और कितने रिकॉर्ड्स जो भी मैंने यहाँ पर साइज के अंदर पास किए होंगे। अगर मैं यहाँ पर पास कर दूंगा वन तो ये हर बार मेरे को नया एक रिकॉर्ड निकाल के देगा रैंडमली। तो ये थे हमारे कुछ ऑपरेटर जो हमने इस वीडियो में कवर किए हैं। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्रीगेट ऑपरेटर सीखने वाले हैं जिसका नाम है ग्रुप। तो उस वीडियो को भी देखना मत भूलिए।
होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.